Yes guys, we need to stop reading material and we need to stop studying the way we are studying right now. जिस तरीके से हम पढ़ाई कर रहे हैं उसे हमें ऑल टुगेदर चेंज करना पड़ेगा और अब हमें कॉन्शियस रीडिंग करनी पड़ेगी, क्योंकि इस मंथ के बाद से आएगा जैन का मंथ एंड हम धीरे धीरे करके प्री की प्रेपरेशन में मूव करने वाले हैं। तो प्री की प्रेपरेशन में मूव करने के पहले हमें क्या करना है तो वो हम आज के वीडियो में डिस्कस करते हैं। तो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे UPPCS 2022 का प्री का पेपर हम देखते हैं, जिसमें से हम एनालाइज करेंगे Current Affairs के क्वेश्चंस। इन क्वेश्चंस का नेचर क्या है, ठीक है, किस टाइप के क्वेश्चंस आए हैं, आ, कोई is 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 there any kind of pattern जो हम पकड़ सकते हैं, सो that जब हम Current Affairs पढ़ें तो उसको पढ़ते समय हम कॉन्शियस रहें कि okay these are the type of questions, these are the things जो प्रीवियस ईयर में पूछा था, तो इसके आसपास ही क्वेश्चन पूछेगा। एग्जाम्पल, अगर किसी रिपोर्ट के बारे में पूछा है, that means एक पैटर्न हम पकड़ लेते हैं कि रिपोर्ट के बारे में आता है। अगर हम अपॉइंटमेंट्स की बात करें तो what kind of appointments में क्वेश्चन पूछ रहे हैं, है ना। तो we will try to see कि कुछ पैटर्न अगर हम बना सकते हैं। अप्रॉक्सीमेटली 20 से 25 क्वेश्चन आते हैं Current Affairs के। सोर्सेस uh, कहाँ कहाँ से लेने हैं ये हम इस, इस वीडियो के पार्ट टू में डिस्कस करेंगे कि what are the various sources जहाँ से हम Current Affairs कवर कर सकते हैं। यहाँ पे हम प्री का पेपर डिस्कस करते हैं। So let's start the discussion. So, um, जो Current Affairs के क्वेश्चंस हैं हम उसे एनालाइज करेंगे कि पैटर्न क्या है। ये पैटर्न पकड़ना मुझे दो तीन चैनल से सीखा था, स्पेशली UPSC हिंदी वाले जो सर थे उन लोगों ने जिस तरीके से पैटर्न को पकड़ना सिखाया था, that is something I try to explain here कि आपको एग्जैक्टली करना क्या है। अगर आप किसी का पेड कोर्स नहीं लेना चाहते तब भी आपको, इवन दो अगर आप पेड कोर्स लेते हैं, करेंटली आप दिसंबर के मंथ में हैं, this is something जो आपको खुद से करना चाहिए। कोशिश करिएगा कि मोस्ट ऑफ द थिंग्स आप खुद के ऊपर रिलाई करें। चैनल्स लोगों से आप हेल्प ले सकते हैं बट वो आपके मेन सोर्स नहीं हो सकते हैं for you to clear any kind of exams, है ना। तो यहाँ पे देखिए, अगर पहला क्वेश्चन देखते हैं तो यहाँ पे क्या बोला है, विच स्टेट ऑफ इंडिया जिसने लॉन्च किया है फर्स्ट। तो याद रखिए जब भी किसी भी तरीके का फर्स्ट हो इन एनी सेक्शन, आप अपॉइंटमेंट का सेक्शन बोल लीजिए, साइंस एंड टेक का सेक्शन बोल लीजिए, मेडिसिन का बोल दीजिए, एजुकेशन का बोल दीजिए, एनीथिंग फर्स्ट। रैंकिंग भी जो आती है उनकी रैंकिंग भी जो फर्स्ट होती है, वो सब चीज़ों को आपको अलग से हाईलाइट करना है। देखिए नोट्स तो हम बनाएंगे ही बनाएंगे Current Affairs के, मगर जहाँ जहाँ पे भी फर्स्ट है उसको एक पर्टिकुलर मार्कर से आप उसको हाईलाइट करिए, सो that आपके लॉन्ग टर्म मेमोरी में और जो फोटो फोटो ग्राफिक मेमोरी होती है ना, उस पर आपका वो पर्टिकुलर कलर चला जाए। ऑलवेज रिमेंबर फर्स्ट, है ना। तो यहाँ पे लास्ट ईयर का था ये कि फर्स्ट डिजिटल वाटर बैंक, और देखिए ज़रूरी नहीं है कि उत्तर प्रदेश का ही पूछेगा, इसका करेक्ट आंसर बेंगलुरु था, बेंगलुरु इज इन कर्नाटका, है ना। तो जो फर्स्ट है इररिस्पेक्टिव ऑफ कौन सा स्टेट उसको लॉन्च कर रहा है, तो अदर स्टेट्स भी जहाँ पे भी ये लॉन्च होता है वो, जैसे कि वन ऑफ द एग्जाम में फर्स्ट ग्रेन एटीएम जो था हरियाणा वाला, वो भी पूछा था। इसलिए always remember the first irrespective of the states. ये एक पहला पैटर्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन में मैच द फॉलोइंग करने बोला है। देखिए India smart city award contest की बात कर रहा है, इंडिया स्मार्ट सिटी की जो रैंकिंग आती है उसकी बात नहीं कर रहा। ये कॉन्टेस्ट 2020 में आ, हुआ था और इसका जो रिजल्ट आया था वो अप्रैल 2022 में आया था। दैट इज़ द रीज़न ये रेलेवेंट हो गया था एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज वालों ने भी इसे कवर कराया था। आई थिंक uh, क्या है उनका नाम, I A S U P S factory करके एक जो सर है वो भी Current Affairs को पढ़ाते हैं। uh, इसके साथ में I think exam for success वाले चैनल है, तो जितने भी uh, पाँच छः वीडियोज़ वाले चैनल है ना जो वीडियोज़ में कवर कराते हैं, उन्होंने ये कवर कराया था। एंड आई स्पेसिफिकली रिमेंबर, क्योंकि जनरली जब भी हम इंदौर की बात करते हैं तो हम एनवायरनमेंट वगैरह की बात करते हैं, बट यहाँ पे इंदौर को जो कैटेगरी मिली थी ना वो कल्चर वाली मिली थी। So because of that thing मैं आई रिमेंबर दिस वन और ये करेक्ट हुआ था मेरा। तो आपको क्या याद रखना है कि कोई भी ऐसा अवार्ड, पहली बात तो जो स्मार्ट सिटी वाला अवार्ड आता है अब उसमें बहुत डीप में पूछ रहा है, फर्स्ट सेकंड थर्ड आपको ध्यान में नहीं रखना है, और इस तरीके से आपको सिटी वाइज चीज़ें भी याद रखनी है क्योंकि यहाँ पे आपको मैच द फॉलोइंग करने बोल दिया है, है ना। तो इतने डीप में भी जाके क्वेश्चंस आ रहे हैं। इसे इसका बी आंसर था बिकॉज तिरुपति वाले को सोशल एस्पेक्ट था, I remember this one, so ये वाला करेक्ट हुआ था। इसके बाद है फर्स्ट, अगेन फर्स्ट आ गया, और दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट जो अपॉइंटमेंट में होता है वो है जो भी वुमेन से रिलेटेड, फीमेल से रिलेटेड जो चीज़ें होती है उसे आपको ध्यान में रखना है, चाहे वो फर्स्ट हो या ना हो। अगर किसी भी फीमेल को अपॉइंट किया गया है किसी भी गवर्नेंस वाले पोजीशन पे, पॉलिटिकल पोजीशन पे, या फिर किसी भी इंस्टीट्यूशनल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन वाले इंस्टीट्यूशन पे, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। वैसे ये क्वेश्चन जिसने भी कवर किया था, जितने भी चैनल ने, इसको तो हाईली प्रोबेबल कर दिया था, फाइव स्टार मार्किंग तो पहले बार भी दी थी। वैसे इस साल अगर आप देखेंगे तो इटली की जो प्राइम मिनिस्टर है, पहली वुमेन प्राइम मिनिस्टर है, तो इसलिए उनको याद, जो क्या नाम है, मेलोनी है ना, जॉर्जिया मेलोनी नाम है उनका, वो भी आप ध्यान में रखिएगा। तो ये तो खैर सामिया थी, तो आपको बस मैं, मैं आपको यहाँ पे सॉल्व नहीं कर रही हूँ, मैं आपको सिर्फ कोशिश करूँगी कि मैं आपको पैटर्न समझाऊँ, है ना। तो फर्स्ट जब भी देखें फीमेल या वुमेन जब भी देखें तो उसको आप एक्स्ट्रा मार्क करके रखिए, एक्स्ट्रा स्टार मार्क करिए उस पर। Next question, day and dates में मैंने आपको बहुत बार बताया था कि मुझसे डेट्स याद नहीं होती। However I have asked you कि लास्ट जो टेन ईयर्स में जो भी पूछे गए हैं डेट को, उसको याद करिएगा। ओजोन डे बिल्कुल रिपीटेड था सिक्सटीन सितंबर। इस साल की थीम मैंने यूट्यूब शॉर्ट्स में अपॉइंटमेंट्स भी कवर किए हैं इंपॉर्टेंट वाले, एंड इसको भी कवर किया है। तो इसको बस छोटे छोटे से शॉर्ट्स होंगे लेस देन वन मिनट के, रिविजन करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा यूजफुल होंगे। So stay tune with shorts, and वहाँ पे मैंने ओजोन डे और उसका जो भी थीम है वो कवर किया है। इस साल थीम नहीं पूछा है, हाउएवर पिछले दो तीन साल में थीम पूछा है। जब भी डेज याद करें, वो भी रिपीटेड डेज याद करें, तो उसमें आप थीम को भी ध्यान में रखना है। सो थीम भी आपका पैटर्न के उसमें इंक्लूड होगा। अगेन बहुत कॉमन था ये, मतलब ये इतने लोगों ने डबल ट्रिपल मार्क कराया था because this is the first global tradition medicine centre जो कि डब्ल्यू एच ओ के द्वारा इंडिया में खोला गया था जामनगर में। ठीक है, बहुत बार ये रिपीट हुआ है और जिन्होंने भी वीडियोस में कवर करते हैं उन्होंने इसको फाइव स्टार मार्किंग तो दी थी। I I I remember it very well. तो जो भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी सेंटर या फिर कोई भी कॉलेज या फिर कोई भी मेडिकल सेंटर या फिर जैसे अपना डब्ल्यू एच ओ हो गया, यूनाइटेड नेशन हो गया, यूनाइटेड नेशन के अंदर की यूनिसेफ वगैरह हो गए, जितने भी इंटरनेशनल बॉडीज़ है वो इंडिया में कोई सेंटर खोलेंगे तो वो आपका बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। I don't remember ये वाला क्वेश्चन पार्टी के scandal of UK, I don't remember कि ये आई दृष्टि में, अच्छा हाँ बाय the way इसके ऊपर के जितने भी क्वेश्चन थे वो सारे आई दृष्टि में कवर्ड थे। I don't remember this one, but ये एक पॉलिटिकल न्यूज़ थी एंड because my मेरी मदर हमेशा न्यूज़ फॉलो करती है तो this was something she discussed, तो इसलिए इसके उसके वजह से मुझे ये याद था कि this is related to the Conservative Party. Otherwise I don't remember कि ये कहीं किसी भी मैगजीन में कवर किया गया था। तो this is one odd question. Most important operations, ये तो मैंने भी कवर किया था अपने वीडियोस में। ऑपरेशंस बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, पहले भी थे, आज भी है और कल भी रहेंगे। ठीक है, जितने भी ऑपरेशंस हैं, इनफैक्ट दो तीन साल में जितने भी ऑपरेशंस आए हैं उसे भी ध्यान में रखिए, और इनमें से कोई ऑपरेशन अगर रेलेवेंट है तो उसको भी आपको ध्यान में रखना है। ऑपरेशंस बहुत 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 इंपॉर्टेंट होते हैं। ये वाला तो लो हैंगिंग फ्रूट था, पीएम स्वनिधि स्कीम। तो स्कीम से रिलेटेड स्पेशली जो लास्ट दो से तीन साल की स्कीम है वो तो हमें ध्यान रहना चाहिए। स्पेशली इसका जो एम होता है या फिर जो टारगेट ऑडियंस है, बेनिफिशरीज हैं, वो आपको ध्यान में रहनी चाहिए। कभी-कभी स्कीम के डेट भी पूछ लेते हैं, लॉन्च ईयर भी पूछ लेते हैं, एम एंड टारगेट पूछ लेते हैं, और अगर किसी स्कीम को रिपीट करते हैं तो उसके अंदर की जो टॉप फाइव टू सिक्स इन्फॉर्मेशन होती है ना, top five information regarding that scheme, उसमें से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो गवर्नमेंट स्कीम का पैटर्न बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाता, बट एटलीस्ट आपको डेट, ईयर, बेनिफिशरी कौन है उसका, उसका प्रॉपर एम क्या है, एंड एक दो और पेरिफेरल पॉइंट जो उससे रिलेटेड कुछ जो टिपिकल पॉइंट होंगे ना उसको आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पे जो न्यूली इलेक्टेड प्रिसाइडिंग ऑफिसर था, इलेक्शन हुआ था राइट। अब यहाँ पे न्यूली इलेक्टेड विधानसभा के प्रिसाइडिंग ऑफिसर का नाम मुझ-, मैंने ये क्वेश्चन को छोड़ दिया था बिकॉज दूर दूर तक आइडिया नहीं था, इतनी पॉलिटिकल न्यूज़, बट ये, आ, आपकी, आ, दृष्टि में ये चीज़ें कवर थी। इसके साथ साथ में ये, आ, स्टडी फॉर सिविल सर्विस वालों ने भी कवर किया है, बट मुझे इतना नाम याद नहीं रहता तो ये तो मैं छोड़ के आई थी। सो ध्यान रखिएगा इस साल जो इलेक्शन हुए हैं, है ना, करेंटली जो इलेक्शन हुए हैं यूपी से रिलेटेड जितने भी मिनिस्टर्स हैं, एटलीस्ट टॉप मिनिस्टर्स के नाम बस आप ध्यान में रखिए, ठीक है। और अभी जो करंट इलेक्शंस हुए हैं गुजरात वाला, है ना, अ, हिमाचल वाला, तो हो सकता है कि उसमें भी हमें प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स के नाम अगर पूछ लें तो आपको बस ध्यान में होना चाहिए, बिकॉज ये पैटर्न एग्जाम में, अ, पूछा गया है लास्ट ईयर। ये भी चर्चे में था, है ना, कि जो, अ, न्यू दिल्ली का जो, अ, अ, पीएम म्यूजियम कन्वर्ट किया गया है, तो तीन मूर्ति जो भवन था उसको, अ, प्राइम मिनिस्टर्स म्यूजियम में कन्वर्ट किया गया है। ये न्यूज़ में काफ़ी था, आई दृष्टि ने भी कवर किया था। इसके बाद है सबसे पहला सोलर एनर्जी वाला एयरपोर्ट, ऐसे वाले एनीथिंग रिलेटेड टू फर्स्ट, ठीक है, anything related to first and environment, ये भी एक पैटर्न है। फर्स्ट, फर्स्ट विमेन एक पैटर्न था, फर्स्ट एनवायरनमेंट एक पैटर्न है। एनवायरनमेंट से related, you know, renewable energy से रिलेटेड कोई भी प्रोजेक्ट होता है वो भी आपको ध्यान में रखना है। Cochin was the correct answer, I still remember. Next है watershed development programme sponsored by central government of India aims at enabling the rural population to conserve water. तो इनमें से कौन सा था? तो देखिए हरियाली था, ये आई दृष्टि में भी कवर किया है, वीडियोस में भी कवर किया है, स्टडी फॉर सिविल सर्विस में भी कवर किया था। आ, इसके अलावा इस, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिबेट भी हुआ था। तो अब इस डिबेट के चक्कर में मैं आपको बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, आप एग्ज़ाम को बदल नहीं सकते। आप अगर थोड़ा बहुत करप्शन है हमारी कंट्री में, उसे भी आप नहीं बदल सकते। आप क्या कर सकते हैं, आप ये कर सकते हैं कि आप अपने कट ऑफ से कम से कम पाँच से दस नंबर ऊपर रहिए, ताकि अगर दो तीन क्वेश्चन हटते भी हैं तो उसका इम्पैक्ट आपको नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि अगर आप ये चाहेंगे कि करप्शन ज़ीरो हो जाए और उसके बाद ही मैं करप्शन ज़ीरो होगा तो मैं बिल्कुल अगर एटी फाइव कट ऑफ है और मैं एटी फाइव में ही खड़ा हूँ एंड अगर यहाँ पे करप्शन ज़ीरो होगा तो मेरा सिलेक्शन हो जाता, तो इस तरीके की ना आ, मैं आपको सिर्फ ये बोलूँगी कि ह-, देखिए करप्शन होना तो नहीं चाहिए, बट रियलिटी तो यही है ना कि हमें एग्ज़ाम का पता नहीं है और हर साल कम से कम चार से पाँच क्वेश्चंस डिबेटेबल होते हैं। तो ऐसे अनकंट्रोलेबल चीज़ों के ऊपर आपको ध्यान न, ना देके आपको ये कोशिश करनी चाहिए कि आप चीज़ें प्लान करें, एग्ज़ाम के पैटर्न को पकड़ें और उस पैटर्न में से आप ये सिलेक्ट करें कि आपको क्या याद करना है और क्या आपको छोड़ना है, सो that आप ये कट ऑफ की जो मार्जिन होती है ना, उससे अगर आप आठ दस क्वेश्चन ऊपर रहते हैं तो आपको किसी भी चीज़ की चिंता करने की ज़रूरत नहीं होगी। इसीलिए बहुत सारे क्वेश्चंस में डिबेट होते हैं, बहुत कुछ होता है, मगर वो हर साल का है। वो चीज़ें ना कल चेंज हुई थी, ना आज चेंज हुई है और ना कल चेंज होने वाली है। तो क्यों ना हम अपने आप को एग्ज़ाम के पैटर्न में डालें, ना कि हम ये एक्सपेक्ट करें कि एग्ज़ाम हमारे तरीके से चलेगा। ठीक है, सो हरियाली वाले क्वेश्चन में तो बहुत ज़्यादा डिबेट हुई थी। बिल्कुल एग्जाम के एकदम स्टार्टिंग में ही आपको ये आ गया था रैंकिंग की स्टील प्रोडक्शन वर्ल्ड में टॉप कौन कर रहा है, तो ये आपका मिनरल वाला जो डेटा आता है उस वाले मैगजीन में ये कवर था। अच्छा, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2022 HDI से तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बने हैं, आज नहीं, इनफैक्ट ये बहुत फेवरेट है UPPCS का। बट अब ये क्या करना है, पहले वो टॉप पूछता था, टॉप थ्री एंड बॉटम थ्री पूछता था, अभी आपको रैंकिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में भी आपको ध्यान में रखना है। तो इसलिए ये बहुत डीप वाले क्वेश्चन है, अगर बहुत ज़्यादा डीप चला जाएगा आपको नहीं भी आता तो there is nothing you can do about it. But क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है इसलिए जितनी इन्फॉर्मेशन हो सके उतनी इन्फॉर्मेशन आपको इसके बारे में ध्यान रखनी है। सेकेंडली इसके, इसके साथ में आपको क्या करना है, पिछले पाँच साल का पेपर जब जब ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स आया है वो आप ध्यान में रखिए, उसका पैटर्न देख के ही इस साल का जब एचडीआई का रैंकिंग आप याद रखेंगे तो वो सारे एस्पेक्ट जो पिछले साल पूछे गए हैं उसको आप ध्यान में रख के याद करिएगा। यहाँ पे बहुत सारी कंट्री को भी असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में रखा हुआ है। आसाम मेघालय बॉर्डर का जो अग्रीमेंट साइन हुआ था, है ना, ये भी न्यूज़ में था और ये किस किस के बीच साइन हुआ है ये आपको ध्यान रखना है। तो जब भी कोई लॉन्ग टर्म बॉर्डर इश्यूज हो रहे हों और उस पर अगर कहीं कंट्री हमारे सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट मिलके अग्रीमेंट पे आते हैं, इफ़ यू रिमेंबर जो अपना कावेरी रिवर डिस्प्यूट था, जब वो चल रहा था और जब उसको रिजॉल्व करने के लिए जो भी कोर्ट ने किया था तो उस समय पे भी क्वेश्चंस पूछे गए थे। लाइकवाइज इस साल ये चीज़ न्यूज़ में थी, आसाम और मेघालय बॉर्डर, ऐसे ही दो, एक या दो साल पहले पे नागालैंड एंड आसाम बॉर्डर भी न्यूज़ में था। तो जब जब ये न्यूज़ में रहेगा, जब जब अग्रीमेंट साइन होगा, एमओयू साइन होगा फॉर द बॉर्डर डिस्प्यूट, आपको कौन कौन सी पार्टी थी, यूनियन की तरफ से कौन था, स्टेट की तरफ से कौन था, उसको ध्यान में रख के, अ, क्योंकि ये, ये क्वेश्चन पहले भी आई थिंक 2016 या 17 है, आई डोंट क्वाइट रिमेंबर, तब भी ये पूछा गया था और ये उस वो पैटर्न यहाँ पे भी रिपीट हुआ है। बहुत easy question, make in India, ठीक है। अब इससे हमें ये पता चलता है कि फ्लैगशिप स्कीम्स जो हैं ठीक है, कुछ ऐसी स्कीम है जो मोदी गवर्नमेंट लेके आई है जो आज तक चलती है, स्किल डेवलपमेंट हो गया, मेक इन इंडिया हो गया, है ना। ये सब स्कीम जो होगी आपको प्लीज़ ध्यान में रखना है कि इसके बारे में इसका ईयर, इसका एम, इसके बेनिफिशरी, चार पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये हमेशा ध्यान में रखिए। फ्लैगशिप स्कीम जो है वो कभी भी पुराने नहीं होने वाले। I don't think so 2024 में मोदी जी कहीं जा रहे हैं तो हमारे एग्जाम में ये सारे स्कीम्स रेलेवेंट है। गवर्नमेंट चेंज होगी तो तब जाके शायद ये रेलेवेंट ना हो, बट जब तक ये हैं तब तक उनकी फ्लैगशिप स्कीम सारी रेलेवेंट होने वाली है। इसलिए उसके बारे में जितना आपको ध्यान हो, जब भी न्यूज़ में कुछ चीज़ें आए अपडेटेड रहे, तब भी देखिए ईयर अभी तक इस पर रेलेवेंट चल रहा है, है ना। तो आपको फ्लैगशिप स्कीम्स ध्यान में रहनी चाहिए। सिनोवैक्स जो था वो एग्ज़ाम के जस्ट पहले ही चर्चे में आया था कि वो एक आई थिंक इनएक्टिवेटेड वायरस वाला था, तो I remember the inactivated virus, तो उसके चक्कर में मैंने नॉन रेप्लिकेटिंग वायरल वेक्टर किया था, बिकॉज I know कि ये होल वायरस नहीं था और ना ही एम आर एन ए था। दिस वाज मेरा लॉजिक था because all I remember was the inactivated virus. मुझे अभी तक इसका क्वाइट आंसर नहीं मिला और मैंने अभी तक आंसर देखा नहीं है इसका। तो वैक्सीन से रिलेटेड हमको पता था कि वैक्सीन वाला जो सेक्शन है, आई थिंक आई दृष्टि में स्टार्टिंग के ही पेजेस में था, तीन या चार टॉपिक के बाद वैक्सीन के ऊपर था। और जब मैं current affairs कवर कर रही थी लास्ट ईयर, तब भी मैंने आपको बोला था कि वैक्सीन के ऊपर आप एक दिन पकड़ के सारे जितने भी वैक्सीन इस पेपर में दिए हैं इसके नोट्स बना लीजिए, क्योंकि एक क्वेश्चन तो उस समय एक्सपेक्टेड था वैक्सीन को लेकर। हो सकता है इस साल ऐसा कुछ ना हो। स्टिल इंडिया ने जो भी वैक्सीन वगैरह डेवलप करी है उसके बारे में अभी भी थोड़ी बहुत जानकारी आप रखिए। ये वाला क्वेश्चन मुझे नहीं आता था for some reason, Syed Modi international tournament की जो विनर कौन थी, तो मुझे ये नहीं आता था, तो मैंने इसको स्किप किया था। बट अब आप देख रहे हैं ज़रूरी नहीं है विम्बलडन या फिर जो बड़े-बड़े मैचेस होते हैं उसको ही ध्यान में रखना है। हालांकि देखिए इस बार फीफा वर्ल्ड कप है तो मुझे तो लगा है कि वर्ल्ड कप के ऊपर ही क्वेश्चन पूछेगा। बहुत बड़े-बड़े मैचेस हुए हैं, एशियन चैंपियनशिप हुआ है, वर्ल्ड कप होगा, तो आई थिंक, uh, मुझे लगता है कि बड़े मैचेस से इस बार क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बट यार यू नेवर नो कहाँ से आते हैं। Last time Syed Modi international वाले से भी आया था। तो स्पोर्ट्स में आपको ध्यान रखना है कि आपको, अ, कौन जीता है ये भी आपसे पूछा जाता है। उसके बाद में जल जीवन मिशन का जो स्कीम था उसके बजट ईयर, फाइनेंशियल ईयर पूछ लिया था, कौन से फाइनेंशियल ईयर को डिक्लेयर किया है। तो देखिए ईयर तो आपको ध्यान में रखना है, इस साल डेट नहीं पूछा है मगर पिछले साल या पिछले के पिछले साल एक आध दो स्कीम की डेट भी पूछी है। तो जब भी रिसेंट वाला होगा तो डेट भी आप याद रखने की कोशिश करिएगा उत्तर प्रदेश पीसीएस के लिए। फिर अगेन स्पोर्ट्स का इवेंट है, ठीक है, कोई भी इंटरनेशनल इवेंट पे जब भी कोई इंडियन प्लेयर को मेडल मिलता है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। स्पोर्ट्स में अब ज़रूरी नहीं है कि सारे स्पोर्ट्स को आप ध्यान में रखिए, मगर एटलीस्ट जो बिग मैचेस होते हैं उसको ध्यान रखिए। और ऐसे कोई भी मैचेस जहाँ पे किसी इंडियन को मिला हो, और ज़्यादा स्पेशल हो जाता है जब कोई व्यक्ति उत्तर प्रदेश का हो, अगर उसने कुछ जीत के आया है तो वो भी एक इम्पॉर्टेंट हो जाता है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा।
तो देखिए ये एनालाइज करने से होता क्या है, इससे होता ये है कि यस एवरीबडी नोज कि कुछ स्टैटिक पोर्शन आते हैं और कुछ Current Affairs के क्वेश्चंस आते हैं। Current Affairs के क्वेश्चन आपसे अगर आखिरी आखिरी में जाए और अगर आपको स्टैटिक पोर्शन रिवाइज करने में आपको बहुत टाइम लग गया और Current Affairs के लिए रिवाइज करने के लिए आपको टाइम नहीं रहा, तो हमें क्या करना चाहिए, जो भी हाईएस्ट प्रायोरिटी वाले, जब इस टाइप के पैटर्न हमें पता होते हैं ना, तो इस पैटर्न वाले क्वेश्चन को सबसे पहले पढ़ें, उसको रटें, क्योंकि उनकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा आती है। एक बार वो कवर कर लिया, एक बार स्टैटिक कवर कर लिया, और अगर टाइम परमिट्स, टाइम है, एनर्जी है, तो फिर आप बाकी वाले Current Affairs को भी पढ़ाई कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें ना प्रायोरिटाइज करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। और एज I mention कि ब्रेन की कैपेसिटी बहुत लिमिटेड होती है, तो लिमिटेड कैपेसिटी में लिमिटेड इन्फॉर्मेशन ही हम मगअप कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप इन सब चीज़ों को मगअप करिए, फर्स्ट वाला, इंडियन वाला, जितने भी पैटर्न हम ध्यान में रखते हुए आ रहे हैं, और उसके बाद में अगर हमारे, तब भी हमारे पास में अगर कुछ बचेगा तो बाकी की इन्फॉर्मेशन आप मगअप करेंगे। अगेन ये डे के ऊपर है, डॉल्फिन डे के ऊपर। डॉल्फिन डे कब मनाया जाता है, तो डेज तो इंपॉर्टेंट होते हैं। मुझसे जनरली डेज बहुत ज़्यादा याद नहीं होते, बट प्रीवियस टेन से फिफ्टीन ईयर्स का जितना भी डे है एटलीस्ट उसका लिस्ट बना लीजिए और उसे याद कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद में forty fifth world bridge championship के ऊपर जो क्वेश्चन था, ठीक है, कि किसने जीता है एंड इंडियन टीम ने कौन सा मेडल जीता है, तो देखिए अगेन जहाँ पे भी इंडिया इंडिया और इंडियन टीम का नाम आएगा वहाँ से शायद आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। इसको हमने पहले भी डिस्कस किया है कि इंडिया से रिलेटेड अगर कुछ चीज़ हो रही है, अगर इंडिया किसी चैंपियनशिप में टॉप पे पहुँच रही है, तो फिर वो वाला गेम हमारे लिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है। अब साइंस एंड टेक से देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, record holder for the single longest space flight by NASA. Anything single, anything first, anything largest, anything longest, tallest, ये जो होते हैं ना, जो वर्ल्ड के रिकॉर्ड वाले होते हैं, ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट, टॉलेस्ट एंड बिगेस्ट, ये सब चीज़ें होती है जो, और इंडिया की एंड वर्ल्ड की दोनों लार्जेस्ट, टॉलेस्ट, लॉन्गेस्ट, ये चीज़ों को आपको मगअप करना है। ये अच्छा, ये कहाँ कहाँ से लेंगे, तो किसी भी एक या दो मैगजीन से आपका काम चल जाएगा। दो मैगजीन से आप ये सारे इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करिए, जहाँ पे भी आपको इस टाइप का कीवर्ड दिखता है, फर्स्ट है, फर्स्ट विमेन है या फिर सिर्फ विमेन है, इंडियन को अपॉइंट किया गया है किसी इंटरनेशनल बॉडी में, इंडियन अगर किसी स्पोर्ट्स में फर्स्ट किया है, तो उसको आपको उन सारी चीज़ों को एक्स्ट्रा हाईलाइट करना है, ठीक है। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, ये तो दो तीन साल से चर्चे में है और इसके, इससे रिलेटेड पिछले साल भी क्वेश्चन आया था, इस साल भी आया है और अगले साल भी। आप प्लीज़ ओ डी ओ पी याद कर लीजिएगा।
I don't remember that channel का नाम, एक सर हैं, uh, मैं आपसे, मैं क-, जैसे ही मुझे उनके चैनल का नाम मिलेगा मैं आपको इसको, अ, कम, अ, कम्युनिटी में अपडेट कर दूंगी। वो सर ने थोड़ा सा शॉर्टकट से समझाया था ओडीओपी को, बहुत डिफरेंट व्यू और बहुत यूनिक वे से उन्होंने समझाने की कोशिश करी थी और उससे बहुत सारे प्रोडक्ट और बहुत सारे सिटीज़ हम मैच कर पा रहे थे। तो वो वीडियो जैसे ही मुझे मिलता है मैं कम्युनिटी में अपडेट कर दूंगी, अ, क्योंकि वो वीडियो बहुत अच्छा था ओडीओपी के लिए। अ, वो सर काफ़ी फेमस है, I am just not able to remember उनका नाम। After the video I will search for his name. Otherwise आपको ओडीओपी अगर, अ, वैसे बहुत सारे नाम हैं अगर आप लिस्ट देखेंगे, अ, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वाले भी अगर आप देख सकते हैं, बड़े बड़े सिटीज़ के देख सकते हैं, अ, या फिर जिसको भी जीआई टैग मिला है, अ, या फिर किसी का, म, कोई किसी प्रोडक्ट, अ, न्यूज़ में चल रहा है, तो वो सारी चीज़ों को आप ध्यान में रखिए कि अगर मैच द कॉलम में आएगा तो आप कम से कम एलिमिनेट करने की पोजीशन पे रहेंगे। मुझसे पूछेंगे तो मुझसे इतने सारे नाम याद नहीं होंगे, अगर मेरे को आएगा तो मैं तो छोड़ दूंगी, बट हाँ इंपॉर्टेंट नाम ज़रूर ध्यान में रखूंगी, ये सारे नाम मैं ज़रूर ध्यान में रखूंगी, है ना। नेक्स्ट है इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 में आई थी, अब 2023 में आएगी। इससे, इससे रिलेटेड अगर आ जाती है रिपोर्ट एग्जाम के पहले तो ये तो इंपॉर्टेंट होने वाला है। 2023 की नहीं आई एग्जाम के पहले तो ये, ये वाले रिपोर्ट आप एक बार फिर से पढ़ के जाइएगा, सारी इन्फॉर्मेशन इससे रिलेटेड सारे, आई थिंक, uh, UPSC हिंदी वालों ने इसको कवर किया है। आ, आ, उसके अलावा I think IAS PCS factory वाले सर ने भी कवर किया है। किसी भी वीडियो से कवर कर, कर लीजिए, स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज वाले से भी कवर कर लीजिए, या बाईजूस की वेबसाइट या दृष्टि की वेबसाइट से भी आप कवर कर सकते हैं। पूरी इन्फॉर्मेशन इसका आपको ध्यान में होना चाहिए। अगर 2023 की रिपोर्ट आती है तो फिर तो ये रिटार्डेड हो जाएगी, जब तक वो नहीं आती तब तक ये अभी भी रेलेवेंट होने वाली है। बिम्स्टेक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट था, बिम्स्टेक हो गया। अगर सार्क होता है वो, अ, जी ट्वेंटी की मीटिंग, पिछले साल जी ट्वेंटी के बारे में पूछा था, इस साल बिम्स्टेक के बारे में पूछेगा। इंडिया जब भी प्रेसिडेंटशिप करता है तो ये जो इंटरनेशनल मीटिंग जहाँ पे पीएम मोदी जाएंगे वो तो इंपॉर्टेंट हो ही जाता है, और एनीथिंग रिलेटेड टू इंडिया ये तो आपको ध्यान में होना चाहिए। क्या क्या इन्फॉर्मेशन ध्यान में होना चाहिए? G twenty, if you remember, G twenty का भी आपको डेट पूछा था, ये भी डेट पूछा हुआ है। और इस, इस, इसके बाद यहाँ पे बोला था कि क्या, क्या इंडिया ने चेयर किया है इसको। जी ट्वेंटी वाले क्वेश्चन से आई थिंक ये भी पूछ लिया था कि कौन, अ, कौन उसका गेस्ट मेंबर था। आई थिंक लास्ट ईयर 2021 में गेस्ट मेंबर का पूछा हुआ था। तो आप एक बार जितने भी इंटरनेशनल मीटिंग्स होती हैं, है ना, इसका आपको क्या करना है, पिछले 8-10 साल में जिस भी वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस पूछा है उसको आप लिस्ट कर दीजिए, जिस, जिसमें से डेट बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा उसका जो नंबर होता है कि forty eighth meeting, sixty eighth meeting, first meeting, tenth meeting, तो नंबर ऑफ मीटिंग जो होती है ना वो इंपॉर्टेंट होता है। डेट होता है, किसने चेयर किया है, कोई ऐसे गेस्ट है या फिर कुछ ऐसा एकदम अलग सी कोई चीज़ें हैं, अलग सा कुछ एमओयू अगर साइन होता है तो वो सारी मीटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और न्यूज़ में भी बनी रहती है।
कॉमनवेल्थ इतने बार रीशेड्यूल हो चुका था तो कि ये तो आना ही था, एक तो ये बात है। इस बार मुझे लगता है वर्ल्ड कप से आएगा। आप वर्ल्ड कप को, जो फुटबॉल वर्ल्ड कप हो रहा है उसे आप ध्यान में रखिए। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बारे में भी आ सकता है। तो स्पोर्ट्स में तो इस बार काफ़ी वर्ल्ड कप है, तो मुझे लगता है वर्ल्ड कप से क्वेश्चन आएगा। उसके बाद में डेज जो हैं, है ना, ये एनवायरमेंटल वाले डेज हैं, ये सारे डेज रिपीटेड हैं। कहाँ से? आ, इसको तो मैं स्टैटिक पोर्शन ही बोलूँगी क्योंकि ये आपको Ghatnachakra में मिल जाएगा, पर भी ये डेट दोनों में आएंगे, स्टैटिक एंड Current Affairs में। एनवायरमेंट से रिलेटेड सारे डेज आप ध्यान में रखिए। मैंने जनरली सारे क्वेश्चन सही किए थे, ये क्वेश्चन मुझसे गलत हो गया था, पता नहीं कैसे, बस समहाउ ये क्वेश्चन मैंने गलत कर दिया था। सोचिए इतना लो हैंगिंग फ्रूट कि आप उत्तर प्रदेश का एग्जाम दे रहे हो, उसका बजट आया था कुछ महीने पहले और सिर्फ यही पूछा है कि साइज ऑफ बजट क्या है, और उसके अलावा आपसे ये पूछ रहा है कि जो स्कीम्स है उसमें कितना खर्च हुआ है, न्यू स्कीम्स पे कितना खर्च हुआ है। और स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज वालों ने ये दोनों इन्फॉर्मेशन चीख चीख के याद करवाई थी, पता नहीं मैंने कैसे इसमें ये वाला क्वेश्चन मेरा रॉन्ग था। तो बजट के ऊपर जो भी सवाल आते हैं बहुत सिंपल सवाल आते हैं, और मैं हमेशा बजट को और इकोनॉमिक सर्वे को, चाहे वो इंडिया का है, यूपीएस, यूपी का है, स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज वाले एक्चुअल में वो डॉक्यूमेंट से ही पढ़ाते हैं। तो anybody who is using the document to explain, even though आपके आंखों के लिए वो विजुअली बहुत इंपॉर्टेंट नहीं, विजुअली बहुत सूदिंग नहीं होता है, बट जो भी आपको डायरेक्टली डॉक्यूमेंट से पढ़ाता है उससे ज़्यादा ऑथेंटिक कुछ नहीं हो सकता। तो आपको बोर लगे या कुछ लगे, मुझे लगता है अभी भी सर रेलेवेंट है अगर हम बजट की बात कर रहे हैं तो। अच्छा, बाय द वे ऊपर जितने भी क्वेश्चन है, आई थिंक एक क्वेश्चन मैंने पॉइंट आउट किया था कि दृष्टि में नहीं था, और एक क्वेश्चन और था जो मैंने मिस कर दिया। तो अभी तक जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन आए हैं वो आपको आई दृष्टि में मिल जाएंगे, ठीक है। अब ये नेक्स्ट है कि फ्रंटियर रिपोर्ट जो कि यूएनईपी ने निकाला था, उसमें ये यूएनईपी की रिपोर्ट भी आपको आई दृष्टि की उसमें थी। अगेन मैंने बोला ना, इंटरनेशनल बॉडी वाले अगर कुछ सेंटर खोलते हैं, वो कोई रिपोर्ट निकाल रहे हैं जिसमें इंडिया की पोजीशन दी गई है, तो ये ये तो हमेशा कॉमन है और ये हमेशा चर्चे में बना भी रहेगा और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी रहेगा। लता मंगेशकर जी बहुत इंपॉर्टेंट था, है ना, तो ये तो न्यूज़ में था और इसके लिए आपको आई दृष्टि ने भी इसको कवर किया था, तो ये रेलेवेंट था एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। World happiness happiness index previous year में भी आ चुका है। सो, अब ये पैटर्न समझ में आया है कि जितने भी अवार्ड्स हैं, जितने भी इंडेक्स हैं और जो भी जनरल डेज हैं, देखिए डॉल्फिन डे भी, डॉल्फिन डे का I don't remember, but ozone day और जितना भी सॉइल डे वगैरह था इंटरनेशनल वाला, वो सारे डेज रिपीटेड क्वेश्चंस में से है। प्रीवियस ईयर अगर आप दस साल का भी देखेंगे ये सारे डेज आपको मिल जाएंगे। वहाँ पे आपको एच डी आई भी मिल जाएगा और वहाँ पे आपको वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स भी मिल जाएगा। सो, इससे हमें क्या, इस पैटर्न से हमें क्या समझ में आता है कि जो डेज हैं और जो इंडेक्स है एटलीस्ट, एटलीस्ट जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, प्रीवियस ईयर कितने साल का करना है, ट्वेंटी ईयर्स का। पिछले साल भी बोला है मैंने ट्वेंटी ईयर्स का। ट्वेंटी ईयर्स के पिछले साल के जितने भी Current Affairs में जो भी इंडेक्सेस, जो भी डेज आए हैं, एटलीस्ट उसको तो एक जगह नोट करिए। कुछ नहीं पढ़ पाएंगे तो इसे पढ़ेंगे, इसे अपडेट करेंगे और यहाँ से क्वेश्चन आ गया तो वो गलत नहीं होना चाहिए। 2020 में पूछा था मिस वर्ल्ड, मिस यूनिवर्स के बारे में, पिछले साल भी मिस वर्ल्ड या मिस यूनिवर्स के बारे में। इस साल की जो मिस वर्ल्ड और मिस यूनिवर्स होगी, मिस इंडिया होगी, वो रेलेवेंट होगी, ठीक है। और इसके बारे में प्रॉपरली आपको आई दृष्टि कवर करके देगा या फिर जो भी मैगजीन आप लेंगे, आ, मिस इंडिया मिस वर्ल्ड के बारे में ये बहुत फेवरेट क्वेश्चन है UPPCS का, ध्यान में रखिएगा। तीन साल से आ रहा है, इस साल भी आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। ये एक वन ऑड क्वेश्चन था जिसको जो पुराने, बहुत पुराने स्कीम के ईयर पूछ लिए थे। देखने में आपको दिखेगा कि ये कहाँ से आ गया, हाउएवर ये सारी स्कीम, सारी स्कीम आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में मिल जाएगी, उसका डेट आपको मिल जाएगा। और इसके बस पिछले बार क्या किया था कि अलग-अलग से क्वेश्चन बनाया था, यहाँ पे बहुत सारे सालों साल का मिला के आपको एक साथ मैच the following में दे दिया है। तो ये भी कोई शॉकिंग वाला नहीं था, प्रीवियसyearpaper से ही ये आया हुआ है। फिर है global business cities index. Frankly speaking I don't remember ये प्रीवियस ईयर में आया है कि नहीं, सो मैं इस पर कमेंट नहीं करूँगी। आई एम सॉरी, मैं इस क्वेश्चन को शायद मिस कर गई रिसर्च करने के लिए, बट ये वाला जो क्वेश्चन है I don't remember कि ये प्रीवियस ईयर में आया है कि नहीं, बट क्योंकि ये इस साल आया है तो इसकी रैंकिंग जो भी होगी वो अब हमें इसको ध्यान में रखना है। तो one of the index previous year से रिपीटेड नहीं है। ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था एग्जाम के पहले ही, है ना, और I think इसके ऊपर जिस दिन नहीं, जिस दिन मेंस का एग्जाम था, because I remember mummy और मैं होटल में थे तब भी इसके बारे में काफ़ी न्यूज़ में चर्चा हो रही थी। तो ये बिल्कुल नया था और एनीथिंग जो गवर्नमेंट लेके आती है एजुकेशन से रिलेटेड, मेडिसिन से रिलेटेड कोई स्कीम आती है तो वो आपका इंपॉर्टेंट पार्ट बन जाता है। तो this was also in news. तो देखा जाएगा तो आपको आई दृष्टि में जितने इन्फॉर्मेशन आते हैं वो वहीं से ही क्वेश्चन आते हैं मैक्सिमम। अगर आप बोलेंगे कि 25 क्वेश्चन आ रहा है तो मुझे ऐसा सोर्स दे दीजिए जो 25 से 25 क्वेश्चन मैं वहाँ से पढ़ूँ, तो ऐसा होगा नहीं। अगर 25 क्वेश्चन में से आप 20, 18 से 20 भी करेक्ट मार्क करते हैं तो इससे ज़्यादा आप अपने आप से एक्सपेक्ट मत करिए। बहुत लोग बोलते हैं कि 23 आना चाहिए, 23 क्वेश्चन, 24 क्वेश्चन तो आना चाहिए। देखिए इतना ज़्यादा ओवर एक्सपेक्टेशन मत करिए, because static portion भी ना बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीटेड आते हैं। साइंस के question, bio, physics and chemistry के क्वेश्चन तो समझ लीजिए आपके 90% रिपीट होते हैं। तो क्यों ना हम ज-, एक पर्टिकुलर सेक्शन पे ज़्यादा ध्यान ना दे के हम अपने ध्यान को डाइवर्ट करें और रियलिस्टिक एंड रीजनेबल टारगेट खुद के लिए रखें। अब इस 25 क्वेश्चन में से किसी बुक में से अगर 22 क्वेश्चन आ रहे हैं, उसमें से आप अगर 18 भी करके आ रहे हैं तो ये फेयर इनफ है, कॉस्ट बेनिफिट पे बहुत सही बैठता है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे ये डिस्कस करूंगी कि क्या कर सकते हैं हमको, Current Affairs कौन-कौन से चैनल्स हैं और कौन-कौन से बुक्स हैं जो हम पढ़ सकते हैं और किस पैटर्न से पढ़ना है, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगी। I hope you like this video, I hope ये एनालिसिस ठीक रहा। If this been the case then I will try कि मैं एक एक सब्जेक्ट करके या तो मैं आपको Current Affairs ही पिछले 4 साल का करके दूंगी। तो लेट मी नो कि आपको 2022 का ही सारा एनालिसिस चाहिए कि आप चाहते हैं कि Current Affairs ही पिछले 4-5 साल का अगर मैं आपको एनालाइज करके दे दूं कि पैटर्न क्या है, बिकॉज देखिए पैटर्न बहुत सिंपल है। एक बार आपने 2022 का ये पैटर्न देख लिया, फिर 2021 का देख लीजिए, फिर 20 का देख लीजिए, 19 का देख लीजिए। अगर ये सारा काम आप जनवरी के पहले करके रखते हैं ना, ट्रस्ट मी, इतने कॉन्फिडेंट होंगे ना आप when you will actually start reading current affair magazine and everything. फिर Current Affair आपके लिए सरदर्द नहीं होगा। तो जो जो चीज़ें आपको यू नो हमारे छत्तीसगढ़ में हवा बोलते हैं, I don't know what does what do you say, जिसको हम बहुत बड़ा पहाड़ बना लेते हैं ना, तो किसी भी चीज़ को ना पहाड़ मत बनाइए। अगर आपको लगता है कि वो पहाड़ है तो धीरे धीरे करके उसका पैटर्न समझ के उस पहाड़ का रास्ता बनाने की कोशिश हमें करना चाहिए। तो लेट मी नो कि मैं इस साल का, पिछले 5 साल का सिर्फ Current Affairs सेक्शन एनालाइज करूं कि मैं पूरा 2020 पेपर आपको एनालाइज करके दूं। Whatever you will say in the comment section, I will come up with that kind of video. I hope this was helpful to you. Comment करके बताइएगा एंड लाइक करिए। Thank you.